किसान भाइयों, आज है जनवरी का लास्ट दिन, यानी 31 जनवरी सन 2023 और आपको आज हम इस खेत में लेकर आए हैं। यहाँ पर जो किसान भाई ने गलती की है उसकी चर्चा हम करने वाले हैं, क्योंकि ऐसी गलती बहुत से किसान भाई करते हैं और बाद में पछताते हैं, पछताने के सिवाय और कुछ बचता नहीं है। तो इसलिए दोस्तों इस वीडियो को लाने का मेरा मकसद यही है कि यदि आप भी ऐसी गलती करते हैं तो मत करिए और अच्छी पैदावार के लिए आपको कुछ विशेष बातें भी ध्यान रखनी पड़ेगी। तो क्या गलती हुई है और किन चीज़ों को आपको भी करने से बचना चाहिए, क्योंकि ऐसे एक खेत में नहीं बहुत से किसान भाई ऐसी गलती करते हैं। किस समस्या के कारण ऐसी गलती होती है वो भी दोस्तों हम इस वीडियो में पूरा डिस्कस करने वाले हैं। तो पहले दोस्तों दिखा देते हैं कि ये आपको सरसों का खेत दिखाई पड़ रहा होगा। अब इस खेत में सरसों आप देख रहे हैं बहुत छोटी-छोटी है और इतनी छोटी, यानी यदि हम या ऐसे देखें तो यहाँ पर चार अंगुल यानी लगभग दो ढाई इंच की है और इसमें आपको फूल बनना दिखाई पड़ना चालू हो गया होगा। तो इसके पीछे कारण क्या है कि तीन मतलब दो से तीन इंच की मात्र सरसों की पौध हुई है, बिल्कुल कमज़ोर सी दिखाई पड़ रही है और इसमें फूल बनना चालू हो गया है। तो क्योंकि ये लगभग अभी तीस दिन की करीब करीब हुई होगी। इसके पीछे का मुख्य कारण है क्योंकि इसमें पहले गन्ना खड़ा था, पेड़ी गन्ना था और उसके बाद गन्ने की कटाई करने के बाद और इसमें नमी नहीं थी खेत में, इसलिए नमी ना होने के कारण इसमें तुरंत सरसों की बुआई कर दी गई, क्योंकि लेट भी हो गया था। अब दिसंबर महीने के लास्ट में बिल्कुल सरसों की 25-26 दिसंबर को इसमें सरसों की बुआई की गई है, तो ऐसे में काफ़ी लेट हो गया था। तो लेट होने के कारण इसमें सीधे सरसों की बुआई कर दी गई और उसके बाद पानी चला दिया गया, जैसा आप खेत की हालत भी देख रहे होंगे। उसके बाद इसमें सिंचाई कर दी गई। तो सिंचाई करने के बाद हुआ क्या कि सरसों तो का जमाव तो हो गया, क्योंकि काफ़ी लेट था। अब वहाँ पर जो पौधे मैंने दिखाया था वो तो कुछ बड़े थे, उसके बाद आगे और भी दिखाएंगे कि उसकी हालत क्या है। तो कहानी कुछ इस तरह से हुई कि इसमें पानी लगा दिया गया, सरसों का जमाव तो काफ़ी अच्छे से हो गया क्योंकि पीली सरसों है। अब सरसों का जमाव हो जाना, किसी फसल का जमाव हो जाना ही निर्भर नहीं करता है उस पर, उसकी उत्पादन क्षमता पर, क्योंकि काफ़ी मायने रखता है जर्मिनेशन। लेकिन यदि समय से बुआई करो, यदि लेट आप करते हो तो लेट करने पर आपको उत्पादन नहीं मिलेगा। तो दिसंबर के लास्ट तक इसमें बुआई की गई। एक तो पहली गलती यह है कि काफ़ी लेट किया गया और उसके बाद अब गन्ने की बुआई की जाएगी, यानी सरसों कटाई के बाद फिर से इसमें गन्ने की बुआई की जाएगी। तो कहीं ना कहीं सरसों की फसल लेने के लालच में ये गलती कर दी गई, क्योंकि पिछले साल आपने देखा था कि सरसों काफ़ी महंगी थी। अब यहाँ पर आपको दिखा देते हैं तो क्या हालत है पौधे की, इसमें कितना क्या निकलेगा। एक पौधे में ये दो चार फलियाँ भी बन जाएं तो काफ़ी है, क्योंकि इसमें देखिए तो दो अंगुल मात्र दो अंगुल का ही पौधा है और फूल इसमें भी बन चुका है। ऐसा नहीं है कि फूल इसमें नहीं बना है, फूल इसमें भी आपको बना हुआ दिखाई पड़ रहा होगा। देखिए यहाँ पर फूल इसमें भी बना हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो ये मानकर चलो यदि इसमें हम एकड़ की बात करें तो एक एकड़ में मुश्किल से दो ढाई कुंतल हो सकता है कि सरसों निकल आए और उससे ज़्यादा कहीं तो पानी जो सिंचाई किया गया, जुताई किया गया और ये सब इसमें काफ़ी कीमत लगी। हालांकि उर्वरक वगैरह N P K D A P कुछ तो डाला ही होगा किसान ने, तो इसकी कीमत भी निकल पाना मुश्किल है। और यही यदि गलती ना करता, थोड़ा इंतज़ार कर लेता, जैसे पलेवा करके छोड़ दिया गया था, छोड़ने के बाद अब जनवरी महीना समाप्त हो गया, अब फरवरी महीने की शुरुआत होने वाली है। और यही अब इस टाइम पर क्या था कि इस खेत में यदि किसान गन्ने की बुआई कर देता, क्योंकि गन्ना इसमें बुआई करेगा फिर से, तो इस टाइम पर गन्ने की बुआई कर देता तो गन्ना भी नहीं लेट होता, टाइम पर गन्ने की भी बुआई हो जाती। और इसके साथ साथ सहफसली खेती के रूप में उड़द या मूंग की खेती भी की जा सकती थी। तो इस तरह से दो फसलें भी ले सकते थे। जितनी पैदावार सरसों की नहीं ले पाएंगे उससे कहीं ज़्यादा टाइम पर मूंग या उड़द की बुआई करके ली जा सकती थी और साथ में गन्ने की जो है समय पर बुआई हो जाती तो गन्ने का जमाव भी काफ़ी अच्छे से होता। यानी कहने का सीधे मतलब है, यदि जल्दबाजी के चक्कर में सरसों ना बुआई की गई होती, ऐसी गलती किसान न करता तो उड़द या मूंग की साथ में खेती कर सकता था सह फसली की, तो वो भी अच्छे खासे उत्पादन उससे मिल जाता, जो सरसों की एवरेज से कहीं ज़्यादा इनकम हो जाती। क्योंकि जिस हिसाब से इस खेत में अब सरसों होगी, गर्मी का मौसम चालू हो गया, आप फूल पहले ही देख चुके हैं, छोटे छोटे पौधों में निकलना चालू हुआ, उत्पादन आज तो होना नहीं। दूसरी चीज़ जो है यहाँ पर गन्ने भी लेट होगा तो गन्ने की भी टाइम पर बुआई हो जाती, जिससे गन्ने का भी उत्पादन काफ़ी बढ़िया किसान को मिल जाता। तो ऐसी गलती बहुत से किसान भाई करते हैं, इसलिए दोस्तों मैंने इस खेत को जब देखा तो मैंने सोचा कि आप तक ये जानकारी हमें पहुंचानी चाहिए। अगर आप ऐसी गलती करते हैं तो मत कीजिए। थोड़ा यदि आपके पास एक दो महीने का, एक महीना या बीस पच्चीस दिन का टाइम बचा हो तो ऐसे में ऐसी गलती ना करके सबसे बढ़िया है कि उस टाइम पर आप अच्छे से खेत की जुताई करके दस पंद्रह बीस दिन के लिए छोड़ दीजिए, कंपोस्ट खाद वगैरह डालिए और उसके बाद आप दूसरी जो टाइम पर बुआई करने वाली फसल है उसकी बुआई कीजिए, जिससे आपको अच्छी पैदावार मिलेगी। तो जो आप लेट बुआई करके लालच के चक्कर में फसल को ले नहीं पाते हैं, लागत भी बढ़ जाती है, फसल भी नहीं होती है और दूसरी फसल भी साथ में लेट होती है। तो ये सब चीज़ें आपके साथ नहीं होंगी और आप अच्छे से खेती करके बढ़िया उत्पादन भी ले पाएंगे। तो बस दोस्तों, जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।